Welcome to Akash GS classes. Akash GS classes में आपका स्वागत है। यहाँ मैं आपको करवाने वाला हूँ RRB NTPC group D, SSC CGL, SSC CHSL और UP police, DELHI POLICE की सारी की सारी जीएस। और इसी क्रम में हमने PHYSICS स्टार्ट की है और ये PHYSICS का लेक्चर नंबर फाइव है। चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। सो, हमने स्टार्ट किया किया हुआ है सम इंपॉर्टेंट यूनिट्स, और सम इंपॉर्टेंट यूनिट्स में हम पढ़ने वाले हैं पहला विभवांतर। हमने सॉरी इससे पहले हमने चौदह यूनिट्स पढ़ ली हैं, ये पंद्रहवीं यूनिट से विभवांतर। जैसा कि आप जानते हैं विभवांतर क्या होता है, चलिए पहले विभवांतर का एसआई मात्रक बता देता हूँ। विभवांतर का एसआई मात्रक है वोल्ट, और इसे वी से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं? वी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। विभवांतर का एसआई मात्रक होता है वोल्ट। विभवांतर for potential difference, okay, potential difference. समझते हैं विभवांतर होता क्या है। चलिए पोटेंशियल डिफरेंस होता क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस विभवांतर। चलिए एक आप इसे नॉर्मली समझिए। अब बताइए विद्युत आवेश यानी इलेक्ट्रिक चार्ज, ये मेरे पास कोई इलेक्ट्रिक चार्ज है, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक चार्ज है, विद्युत आवेश। विद्युत आवेश के कारण, विद्युत आवेश के कारण उत्पन्न स्थैतिक विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र में मैं कोई एक विद्युत क्षेत्र बना रहा हूँ, आप थोड़ा ध्यान से देखना, ये एक विद्युत क्षेत्र है। उत्पन्न स्थैतिक विद्युत क्षेत्र में, तो पहले मैं क्षेत्र बना दूँ, आप देखो ये एक विद्युत क्षेत्र है, मैग्नेटिक क्या है, फील्ड, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड है, सॉरी ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो मैं क्या बता रहा था आपको, विद्युत आवेश के कारण उत्पन्न स्थैतिक विद्युत क्षेत्र में, ये वो विद्युत क्षेत्र है, किसी बिंदु से, ये मैंने मान लिया बिंदु ए है, किसी बिंदु से दूसरे बिंदु तक, यानी दूसरा बिंदु हमारा कौन सा है, बी है, यानी ए बिंदु से बी बिंदु से बी बिंदु तक, यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक इकाई धनावेश को, तो अब इकाई धनावेश हम क्या मान लें, क्यू है, क्या है वो इकाई धनावेश, क्यू है, ठीक है। इकाई धनावेश मतलब यूनिट चार्ज, इकाई धनावेश को ले जाने में जितना क्या करना पड़ता है, वर्क, जितना कार्य करना पड़ता है, वही हमारा क्या होता है, विभवांतर। I hope आप समझ गए होंगे। एक बार और रिपीट कर देता हूं, विद्युत आवेश के कारण, ये है हमारा विद्युत आवेश, क्यू हमारा विद्युत आवेश है, विद्युत आवेश के कारण उत्पन्न स्थैतिक विद्युत क्षेत्र, ये वो क्षेत्र है, ये वो मैग्नेटिक फील्ड है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये वो मैग्नेटिक फील्ड है, ये ऐसे इलेक्ट्रिक चार्ज आ रहा है। तो विद्युत आवेश के कारण उत्पन्न स्थैतिक विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु से, किसी बिंदु से सम, इसका मतलब है एक स्पेसिफिक पार्टिकुलर पॉइंट से, किसी बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य, इकाई धनावेश को बिंदु ए से बिंदु बी तक ले जाने में जितना कार्य करना पड़ेगा, जितना कार्य करना पड़ेगा वही हमारा क्या होगा, विभवांतर। क्या होगा, विभवांतर, ठीक है, समझ गए। चलिए और इसके बारे में थोड़ा सा और बता दूं।
अब एग्जाम में पूछता है, जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे एग्जाम में तो न्यूमेरिकल में पूछता है, चलिए बताइए विभवांतर V बराबर क्या होता है, W अपॉन Q, V बराबर होता है W अपॉन Q। तो विभवांतर मतलब potential difference, potential difference equal to होता है वर्क अपॉन चार्ज, ओके, यानी वो volt equal to work upon charge, यानी विभवांतर हो गया कार्य बटे आवेश, हिंदी में लिख दूं कार्य बटे आवेश, कार्य बटे आवेश, विभवांतर, ठीक है। तो विभवांतर हो गया कार्य बटे आवेश, ठीक है। जब हम किसी बिंदु आवेश को किसी दूसरे आवेश के वैद्युत क्षेत्र में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं तो जितना कार्य करना पड़ता है वही हमारा होता है विभवांतर, ठीक है। अब तो आप समझ गए होंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और जैसे इसको इतना ही समझो, चलो और किसी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, इतना काफ़ी नहीं तो वीडियो लेंथी हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। विशिष्ट ऊष्मा क्या है ये? विशिष्ट ऊष्मा, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्पेसिफिक, क्या कहते हैं? Specific heat capacity, specific heat capacity, specific heat capacity, ठीक है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ठीक है। विशिष्ट ऊष्मा, इसका मात्रक आप देख लो, मात्रक क्या होता है इसका? जूल पर किलोग्राम पर केल्विन, ओके, जूल प्रति किलोग्राम प्रति केल्विन, यहाँ इंग्लिश में देख लो, जूल प्रति किलोग्राम प्रति केल्विन, ठीक है, विशिष्ट ऊष्मा। अब विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है, हम ये कह सकते हैं कि अलग-अलग पदार्थ ले लो आप, अलग-अलग पदार्थ, कोई दो पदार्थ हैं, पदार्थ ए और पदार्थ बी, अलग-अलग पदार्थों की समान मात्रा में ताप बढ़ाने के लिए अगर आपको इसका ताप बढ़ाना है और इसका ताप बढ़ाना है, बढ़ाना है टेम्परेचर बढ़ाना है, ये ऑब्जेक्ट है कोई ऑब्जेक्ट ए और ऑब्जेक्ट बी का आपको टेम्परेचर इंक्रीज करना है, तो आप बताओ अलग-अलग पदार्थों को, हमें पता है अलग-अलग पदार्थ हैं इस दुनिया में, ठीक है। फिलहाल हमारे पास हम ये कह सकते हैं, अगर मैं ले लूँ आयरन, ठीक है, एक ए जो है मेरे पास आयरन है और एक और ले लेता हूँ मैं एजी, ओके। अब एक बार बताओ, आयरन और एजी को हीट करने के लिए अलग-अलग ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? अलग-अलग टेम्परेचर की आवश्यकता पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? तो अलग-अलग पदार्थों को समान मात्रा में ताप बढ़ाने के लिए अलग-अलग ऊष्मा की आवश्यकता होती है। कितना इजी आ गया, हो गया नहीं हो गया? आप नॉर्मली समझ लो, आयरन और एजी को आप अलग-अलग टेम्परेचर चाहिए कि नहीं चाहिए? आयरन अलग ऊष्मा पे हीट होगा और एजी अलग, ठीक है। तो यही होता है हमारे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ओके। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, बहुत छोटे-छोटे से टॉपिक हैं, आगे चलते हैं। ज्योति तीव्रता क्या है? ज्योति तीव्रता, इसको कहते हैं लुमिनियस इंटेंसिटी। क्या कहते हैं? Luminous, luminous intensity, luminous intensity, ठीक है। तो ज्योति तीव्रता क्या होती है? नॉर्मली आप समझिए, आप सोचिए ज्योति तीव्रता क्या होती है।
अब मैं अगर इसको डिफाइंड करूं तो मैं ये बोलूँगा कि क्वांटिटी ऑफ विजिबल लाइट, ऐसी मतलब जो प्रकाश हम देख पाते हैं, क्वांटिटी, एक बार बताओ ज्योति तीव्रता क्या हो सकती है? Quantity of visible light, quantity मतलब क्या होती है? मात्रा। Quantity of visible light, visible light किसके बारे में हम पढ़ रहे हैं? ज्योति तीव्रता, जिसका मात्रक कैंडला है, सीडी है। तो quantity of visible light that emitted, that emitted in unit time per unit solid angle, यानी क्वांटिटी ऑफ विजिबल लाइट, एक बार और दोहरा देता हूं, quantity of visible light that is emitted in unit time per unit solid angle, यानी प्रकाश की वह मात्रा, प्रकाश की वह मात्रा, प्रकाश की वह मात्रा जो कि एक सॉलिड में, एक सॉलिड में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, वही होता है हमारा ज्योति तीव्रता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अगला है आपका टॉपिक कोण। तो ये तो नॉर्मल है, कोण, एंगल, ठीक है, एंगल सब जानते हैं। एंगल का मात्रक क्या होता है, इतना याद ही रेडियन। अच्छा ये इंपॉर्टेंट है जो मैंने कर रखे हैं, विभवांतर और ज्योति तीव्रता के मात्रक पूछे जाते हैं। ठीक है, तो कोण का हो गया रेडियन। आगे चलते हैं, 19 नंबर पे है आपका, न, क्या है बच्चों, 19 नंबर पे है आपका ठोस कोण। ठीक है, ठोस कोण मीन्स सॉलिड एंगल। तो इसको मात-, इसका मात्रक है, इसका ऐसा ही मात्रक है, स्टैंडर्ड यूनिट है स्टेरेडियन। क्या है? स्टेरेडियन, ऐसा। ठीक है, चलो बच्चों और आगे चलते हैं, आज ये टॉपिक कंप्लीट करवाना है। 20 नंबर पे है आपका इंपॉर्टेंट को मैं खुद बताऊंगा, ऊष्मागतिक ताप, जिनको, जिनका मुझे लगता है कि अच्छा ऊष्मागतिक ताप का तो नॉर्मल है, ठीक है, मैंने इसके पहले आपको ऊष्मा का बत-, ऊष्मा के बारे में पढ़ाया है कि इसका मात्रक केल्विन होता है, ठीक है, और ये भी बताया है कि, कि एक केल्विन क्या होता है, ठीक है, और ये टेम्परेचर चेंज करने भी बताई है, अगर आपने नहीं देखा तो पिछले वीडियो में जाके देख सकते हैं इसको। ठीक है, तो ऊष्मागतिक ताप का मात्रक क्या होता है? केल्विन। चलिए नेक्स्ट आपका टॉपिक है, हम्म, इसको थोड़ा ऊपर कर लो बच्चों। चलिए ये यहाँ तक ऊष्मागतिक ताप के बाद यहाँ तक चलते हैं। तो ऊष्मागतिक ताप के बाद है क्षेत्रफल, एरिया। एरिया का मात्रक क्या होता है? वर्ग मीटर। सबको पता है क्षेत्रफल में क्या होता है, वर्ग मीटर। क्योंकि अगर वर्ग मीटर क्यों ले रहे हैं हम, मीटर का स्क्वायर क्यों ले रहे हैं? क्योंकि दो लेंथ होंगी, या तो एक लेंथ होगी या एक ब्रेथ होगी, ओके, या फिर लेंथ और लेंथ इक्वल होगी। अदरवाइज या तो लेंथ इंटू ब्रेथ होगा, तो लेंथ का मात्रक मीटर और ब्रेथ का मात्रक भी मीटर, ये ऐसा ही मात्रक है, तो जो दोनों में गुणा होंगी। और हमें पता है गुणा में क्या होती हैं, घातें जुड़ जाती हैं, power will be added in multiplication, power will be added, तो ये क्या हो जाएगा, मीटर का स्क्वायर, ठीक है, इसलिए इसका मात्रक क्या होता है, मीटर का स्क्वायर, क्षेत्रफल का, ठीक है।
आगे चलते हैं, अगला है आयतन, वॉल्यूम। इसका मात्रा क्या होता है? घन मीटर। अच्छा, इतना तो नॉर्मल है। आप बताइए, आप वॉल्यूम निकालते हैं किसी भी चीज़ का तो आप उसकी कैसी इमेज देखते हैं? थ्री डी इमेज देखते हो कि नहीं देखते हो? कैसी इमेज देखते हो? Three D. Three D image मतलब उसमें क्या होती है? लेंथ भी होती है, ब्रेथ भी होती है और हाइट भी होती है। यही तो मैंने बताया था थ्री डी में। थ्री डायमेंशनल मैंने जब पढ़ाया था इससे पहले वीडियो में, जब मैंने आपको आयाम पढ़ाया था, यही तो बताया था कि हम थ्री डी में जी रहे हैं। तो थ्री डायमेंशनल मतलब क्या होता है? जब लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई हो या गहराई हो, ठीक है। तो जहां लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई हो तो यानी कि तीन metre into metre into metre. अब in multiplication power will be added, तो ये हो जाएगा मीटर की पावर थ्री, ठीक है। इसलिए इसका क्या होता है? घन मीटर या मीटर की पावर क्यूब मीटर, ओके। आयतन का मात्रा क्या होता है? घन मीटर, ठीक है। चलिए चले बच्चे, और कुछ पूछना हो तो बताइए, कमेंट करके बताइएगा। अब volume is the quantity of three dimensional, जो मैंने अभी पढ़ाया है, volume is the quantity of three dimensional space enclosed by a close surface, for example the space substance a solid, liquid और गैस और प्लाज्मा। अच्छा, यहाँ ये बताया गया कि जो आयतन होता है वो होता है जो कोई, जो कोई भी पदार्थ हो, चाहे तो वो लिक्विड हो, ठीक है, या तो लिक्विड हो या सॉलिड हो बच्चों, या हो गैस, या हो एक और मात्रा पदार्थ की चौथी मात्रा कौन सी होती है? प्लाज्मा, सबको पता है ना, प्लाज्मा, ठीक है। इनके द्वारा जो स्पेस को एनक्लोज्ड किया जाता है, जो स्पेस घोला या घेरा जाता है, और जो स्पेस घेरा जाए वो कितने डायमेंशनल में हो? थ्री डायमेंशनल में हो। कितने डायमेंशनल में हो? थ्री डायमेंशनल में हो। वही तो होता है हमारा क्या? आयतन, वॉल्यूम, यही तो वॉल्यूम होता है, ठीक है। वॉल्यूम मतलब यही तो होता है। जैसे आप सपोज कर लो, आप वॉल्यूम निकालते हो, सपोज कर लो आप एक, मैं आपको एक क्यूबॉइड देता हूँ, ये बताइए आपको इसका वॉल्यूम निकालना है तो आप क्या करोगे? इसकी लेंथ लोगे, ब्रेथ लोगे और हाइट लोगे, नहीं लोगे? ये three dimension three D image है कि नहीं? इनको बोलते हैं, ऐसी इमेजेस को बोलते हैं थ्री डी इमेजेस। क्या बोलते हैं? थ्री डी इमेजेस, ओके। तो ऐसी इमेजेस को थ्री डी इमेजेस बोलते हैं। चलिए आगे चलते हैं, अब आपको शायद ये क्लियर होगा बिल्कुल। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक बच्चों, नेक्स्ट क्या है? आयतन के बाद आपको है आवृत्ति। क्या है? आवृत्ति। और आवृत्ति का मात्रक याद रखना, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज। क्या होता है? हर्ट्ज। आवृत्ति को कहते हैं बच्चों क्या? फ्रिक्वेंसी। क्या कहते हैं? फ्रीक्वेंसी। आप थोड़ा पहले सोचिए, एक मिनट, एक मिनट नहीं, बीस सेकेंड सोचिए, फ्रिक्वेंसी क्या होती है? नॉर्मली आपने बहुत सुना है फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी। सोचिए फ्रिक्वेंसी क्या होती है। आपने ज़्यादातर यही, आप क्या सोचोगे फ्रिक्वेंसी के बारे में? आप यही तो सोचोगे कि कोई ऐसी चीज़ होती है कि कैसा प्लेटफॉर्म होता है फ्रिक्वेंसी जो यहाँ से स्टार्ट होती है और इस कुछ तरह से, इस तरह से, इस तरह से जाके यहाँ पे एंड हो जाती है, ठीक है। ये फ्रिक्वेंसी होती है, आपने ये सुना है ना, नॉर्मली ये समझने की भाषा है, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग लैंग्वेज है और कुछ नहीं है।
अब फ्रीक्वेंसी क्या होती है, मैं क्या कहूँगा, एक निश्चित समय में, हमेशा याद रख लेना, जो टाइम हो वो कैसा हो, कैसा हो, निश्चित हो, कैसा हो, निश्चित हो, निश्चित होना चाहिए। एक निश्चित समय में, सर्टेन टाइम में, इन अ सर्टेन टाइम, एक निश्चित समय में कोई घटना, कोई घटना जितनी बार घटे, देखो ये जो घटना, ये वो घटना है जितनी बार घटे एक निश्चित समय में, इन अ सर्टेन टाइम, एक सर्टेन टाइम में कोई घटना जितनी बार घटे, जितनी बार घटे, जितनी बार घटे, उसे ही कहते हैं frequency. In a certain time an event occur number of times, that is called frequency. समझ में आया? Frequency is the number of occurrence of a repeating event per unit of time interval. ठीक है, रिपीटिंग, देखो ये मैं यहाँ फिगर के थ्रू समझा रहा हूँ, ये रिपीटिंग इवेंट है कि नहीं, ये रिपीटिंग इवेंट है कि नहीं, और टाइम कैसा होना चाहिए हमारा, बिल्कुल इक्वल होना चाहिए। जैसे ये एक वेव पीरियड है, ये तरंगी तो है, ये एक तरंग है, और ये इसकी, ये क्या है, एक दोबारा से इस फिगर को बनाता हूँ, देखना ध्यान से। आज मैं आपको फ्रिक्वेंसी समझा के रहूँगा, फ्रिक्वेंसी क्या होती है। देखो फ्रिक्वेंसी कह रहा है एक निश्चित टाइम इंटरवल में, एक निश्चित समय में कोई घटना जितनी बार घटे, ये लो घटा दी हमने घटना, और एक निश्चित समय में ये जो घट रही है एक दो तीन, जितनी बार घटे वही फ्रिक्वेंसी होती है। अब ये जो होता है वेव पीरियड, ये वेव, इसको कहते हैं वेव पीरियड, यानी तरंग का समय। वेव, वेव माने क्या होती है, तरंग, और पीरियड माने टाइम। ठीक है, ये वेव पीरियड, ये सारे के सारे वेव पीरियड हैं, ये वेव पीरियड है कि नहीं, ठीक है, ये वेव पीरियड है। इसे और एक और फिगर से समझ लो, और टाइम, टाइम होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, मैं ये कह दूं कि ये, ये एक फिगर देखना ध्यान से, ठीक है, ये फ्रिक्वेंसी है, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ठीक है। अब यहाँ मैं ज़्यादा डॉट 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 कर देता हूँ, यहाँ ज़्यादा डॉट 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 कर देता हूँ, ठीक है। ये जो है, अब देखना, ये आप एक बार सोचो, ये फ्रिक्वेंसी में ये क्या हो सकता है, ये कंप्रेशन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ये कंप्रेशन है, कंप्रेशन मतलब सिकुड़ना, है ना। यहाँ सिकुड़ रही है, नहीं सिकुड़ रही है वेवलेंथ, यहाँ सिकुड़ रही हैं वेव जो है, तरंग जो है यहाँ सिकुड़ रही हैं, और यहाँ भी, भी सिकुड़ रही हैं, ये सेम है कंप्रेशन। और ये क्या है हमारा, ये एक्सपेंशन है, एक्सपेंशन मतलब फैलाव, समझा। और ये हमारा वो टाइम है जिस टाइम में कोई फ्रिक्वेंसी घटित हो रही है। आई होप आप फ्रिक्वेंसी समझे होंगे। जैसे जैसे चीज़ें आती जाएंगी वैसे वैसे मैं आपको और अच्छी तरह से पढ़ाता जाऊंगा। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा पृष्ठ तनाव, इसको कहते हैं बच्चों सरफेस टेंशन। अच्छा, सरफेस टेंशन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नॉर्मली सब जानते हैं सरफेस टेंशन के बारे में। हाँ, आवृत्ति जो फ्रिक्वेंसी थी उसका मात्रक क्या है बच्चों, हर्ट्ज, इसे याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में। तो अब हम पढ़ रहे हैं फ्रिक्वेंसी और सॉरी पृष्ठ तनाव यानी सरफेस टेंशन, और इसका मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर, न्यूटन प्रति मीटर, यहाँ इंग्लिश में लिखा है देख लेना, न्यूटन पर मीटर, न्यूटन प्रति मीटर, ठीक है। पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन क्या होता है, सोचिए, आपने ज़्यादातर देखा है बूंद का जो सिकुड़ना होता है, बारिश की जो बूंद का जो बनना होता है, एग्जाम में एक वन लाइनर क्वेश्चन होता है, बारिश की जो बूंद होती है, बारिश की जो बूंद होती है उसका जो बनती है वो स्फेयर फॉर्म में जो बनती है, गोलाकार फॉर्म में बनती है, वो कहते हैं सरफेस टेंशन के कारण। किसके कारण बनती है? सरफेस टेंशन के कारण बनती है, यानी पृष्ठ तनाव के कारण बनती है कि नहीं बनती है। लेकिन आज तो हम ये समझेंगे कि सरफेस टेंशन होता क्या है। तो हम ये कह सकते हैं ये कोई लिक्विड है, ये वो लिक्विड है, ये मैंने लिक्विड ले लिया, कोई लिक्विड है। The property of liquid surface to remain in minimum surface area, यानी लिक्विड की जो प्रॉपर्टी, लिक्विड में हम ले लेते हैं वाटर की, वाटर की क्या प्रॉपर्टी है, इसकी एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, कोई भी लिक्विड हो, वाटर की एक प्रॉपर्टी है, लिक्विड की जगह हम वाटर ले लेते हैं, कि ये अपने एक मिनिमम क्या है, एक मिनिमम वाटर जो है, पानी जो है, अपने मिनिमम मतलब न्यूनतम, न्यूनतम एरिया, न्यूनतम यहाँ इंपॉर्टेंट है, न्यूनतम एरिया यानी न्यूनतम क्षेत्र यानी मिनिमम एरिया। वाटर की एक प्रॉपर्टी है, हम समझ रहे हैं, दोबारा समझ लो, सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव। तो पृष्ठ तनाव होता क्या है कि जो लिक्विड की एक प्रॉपर्टी होती है, लिक्विड में वाटर ले लिया, लिक्विड की एक प्रॉपर्टी होती है कि वो अपने मिनिमम एरिया में यानी अपने न्यूनतम क्षेत्रफल में रहना चाहता है, न्यूनतम क्षेत्रफल में रहना चाहता है, यही सरफेस टेंशन होता है। और सरफेस टेंशन आप हमेशा याद रखिए ना कि जो लिक्विड होता है उसका जो सरफेस का टेंशन अलग होता है और बल्क का अलग होता है, याद रखना, सरफेस का अलग होता है और बल्क का नीचे का अलग होता है, ठीक है, बल्क का अलग होता है, डिफरेंस, इनमें डिफरेंस है। बल्क का सरफेस, सरफेस टेंशन अलग और सरफेस लिक्विड के सरफेस का सरफेस टेंशन अलग। तो सरफेस टेंशन में हमने क्या समझा कि लिक्विड की एक प्रॉपर्टी होती है जो अपने मिनिमम क्या, अपने मिनिमम, अपने मिनिमम एरिया में क्या रहना चाहती है, अपने मिनिमम एरिया को ऑक्यूपाइड करना चाहती है, यानी अपने न्यूनतम क्षेत्रफल में रहना चाहती है, न्यूनतम क्षेत्रफल में रहना चाहती है। और यही होता है बच्चों क्या, सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव। अब इसको प्रूव कैसे करेंगे, ये बारिश की बूंद है, सबसे कम जो होता है लिक्विड का क्षेत्रफल, याद रखिएगा, बारिश की जो बूंदें पड़ती हैं, बारिश की ये जो बूंदें पड़ रही हैं, आप बताइए गोल ही क्यों हो जाती हैं, बताइए गोल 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 क्यों लगती हैं, स्फेयर के रूप में क्यों लगती हैं, बताइए स्फेयर के रूप में क्यों लगती हैं। तो बच्चों हमेशा याद रखना इस बात को, इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लिक्विड जो होता है अपने मिनिमम वॉल्यूम में, अपने मिनिमम वॉल्यूम में कब रहेगा, जब उसकी जो बूंदें हैं या जब वो अपने किस फॉर्म में रहेगा, स्फेयर फॉर्म में रहेगा। किस फॉर्म में रहेगा, स्फेयर फॉर्म में रहेगा, या इसको कहते हैं क्या, ठीक है, गोल रूप में अब जब बूंदें रहेंगी गोल गोल, तो वो तब इसमें जो वॉल्यूम होगा वो क्या होगा, मिनिमम होगा। इसलिए पृष्ठ तनाव में जो बारिश की जो बूंदें होती हैं वो पृष्ठ तनाव का उदाहरण है, ये सब बता देते हैं। क्यों है उदाहरण ये नहीं बताते, तो आप आपने समझ लिया आज, आई होप क्लियर होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक का आपका ये क्लियर हो गया, पृष्ठ तनाव आ गया ज्योति फ्लक्स, इसको कहते हैं ल्यूमिनियस इंटेंसिटी और इसका मात्रक है ल्यूमेन। क्या है इसका मात्रक? ल्यूमेन। ज्योति फ्लक्स क्या है, पहले फ्लक्स समझ लो आप, फ्लक्स क्या है अब बताओ यहाँ से। ज्योति फ्लक्स, फ्लक्स क्या है, फ्लक्स नॉर्मल बताओ फ्लक्स क्या है। Flux means an imaginary line, एक इमेजिनरी लाइन। इमेजिनरी लाइन क्या होती है भाई साहब? इमेजिनरी लाइन काल्पनिक रेखा। कैसी रेखा? काल्पनिक रेखा, काल्पनिक रेखा। बच्चों अभी मेरे पास वो पेन नहीं है इसलिए मैं हाथ से लिख रहा हूँ, इसलिए मैं लिख नहीं पाता हूँ इस पर, थोड़ा कॉपरेट कर लेना आप लोग। अब देखिए flux means an imaginary line, एक ऐसी इमेजिनरी लाइन, एक ऐसी काल्पनिक रेखा, ठीक है। अब काल्पनिक, पहले आपको काल्पनिक रेखा का मतलब समझने आना चाहिए। काल्पनिक रेखा क्या होती है? जो हमने इमेज की हुई है। जैसे हमने अर्थ है, अर्थ पे हमने इमेजिनरी लाइन नहीं की है, ये देखो अक्षांश, ठीक है, लैटिट्यूड और ये लॉन्गिट्यूड, ये इमेजिनरी लाइन ही तो है। अर्थ पे हमने ये इमेजिन ही तो की है, लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड तो ये zero degree image, zero degree latitude ले लूँ मैं तो जीरो डिग्री लैटिट्यूड को क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा, ठीक है। तो ये इमेजिनरी तो है, हमने थोड़ी ना खींची है अर्थ पे, हम जाके वैसे खींच लेंगे अर्थ पे कोई रेखा नहीं खींच पाएंगे, तो ये इमेजिनरी लाइन है। तो मैं पढ़ा रहा था आपको क्या, लुमिनियस इंटेंसिटी, और लुमिनियस इंटेंसिटी में मैं आपको पढ़ा रहा था, पहले आपको पढ़ा रहा था ज्योति फ्लक्स, सॉरी मैं आपको पढ़ा रहा था ज्योति फ्लक्स, और ज्योति फ्लक्स का मात्रक है क्या? वेबर। ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या है? वेबर। तो अब पहले हम इसको समझते हैं फ्लक्स क्या होता है। फ्लक्स क्या होता है? Flux means an imaginary line, एक काल्पनिक रेखा, एन इमेजिनरी लाइन, एक काल्पनिक रेखा। An imaginary flux means an imaginary line through which a physical quantity can travel. एक ऐसी काल्पनिक रेखा जिसके थ्रू क्या कोई भी फिजिकल क्वांटिटी क्या कर सकती है, ट्रैवल कर सकती है। कोई भी फिजिकल क्वांटिटी यानी भौतिक राशियां जो है क्या हो सकें, ट्रैवल गुजर सकें, क्या हो सकें, गुजर सकें, ठीक है। तो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है। क्या होता है? वेबर। शायद मैंने एक चीज छोड़ दी है ये कि मैंने बता दी, आप लोग देख लेना। ये ज्योति, ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? ल्यूमेन। क्या होता है? ल्यूमेन, ठीक है। ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? ल्यूमेन, ठीक है। ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है ल्यूमेन। सॉरी बच्चों थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, यहाँ से दूसरा कट करके वीडियो डालना पड़ेगा।